हाय नमस्कार किसान भाइयों, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे खेती किसान YouTube channel पर। तो आज हम एक और नई वीडियो लेकर आ गए हैं आपके पास। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ADAMA India private limited की ओर से Profigan Plus insecticide की। तो इसमें कौन सा टेक्निकल होता है और किस किस फसल में इसका छिड़काव कर सकते हैं, ये insecticide कौन कौन से कीटों को कंट्रोल करता है और इसको कितनी डोज में छिड़काव करना है, इस insecticide का रिजल्ट कितने दिन तक रहता है फसल में और इसकी मार्केट प्राइस क्या है, तो पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो इस insecticide में Profenofos 40% plus Cypermethrin 4% EC technical के फॉर्म में ये होता है। और किसान भाई किस फसल में इसका छिड़काव कर सकते हैं, तो आप मुख्य रूप से मूंग, चना, उड़द, सोयाबीन, अरहर, धान, कपास, टमाटर, मिर्ची, बैगन, भिंडी, गेंदा, गुलाब और अन्य फूल वर्गीय फसलों में इसका छिड़काव कर सकते हैं। और किसान भाई अब बात कर लेते हैं ये insecticide कौन से कीटों को कंट्रोल करता है। तो सुंडी, इल्ली, अमेरिकन इल्ली, तना छेदक, पत्ता लपेट, कटरपिलर, व्हाइट फ्लाई, थ्रिप्स, हरी इल्ली, काली इल्ली, तंबाकू इल्ली, मच्छर आदि कीटों को कंट्रोल करता है। तो किसान भाई अब हम बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो आपको 30 से 40 ml प्रति पंप और पंप 15 लीटर का होना चाहिए। यदि आपका पंप बड़ा है यानी कि 20 से 25 लीटर वाला है तो आपको 50 ml insecticide को मिला लेना चाहिए और फिर इसके बाद इस दवाई का छिड़काव करना चाहिए। और यदि हम बात करें एकड़ के हिसाब से तो आपको 400 ml प्रति एकड़ 200 लीटर पानी के साथ इसका छिड़काव करना चाहिए। और इसका रिजल्ट आपको छिड़काव करने के बाद करीब 15 दिन तक रहता है फसल में। तो किसान भाई अब हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में। तो इसकी मार्केट प्राइस आपको 1 लीटर 600 रुपये के लगभग देखने को मिल जाएगी। और यदि पैकेज की बात करें तो आपको 250 ml, 500 ml और 1 लीटर के पैकेज में उपलब्ध है मार्केट में। तो किसान भाइयों ये जानकारी आपको कैसी लगी, वीडियो आपको कैसी लगी, यदि पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने किसान मित्रों को ज़रूर शेयर करें जिससे उनको भी ये जानकारी मिल सके और kheti kisani संबंधी सभी जानकारी आपको मिल सके। और किसान भाई कमेंट करें आप अभी तक किस insecticide का इस्तेमाल करते थे अपनी फसल में। और यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और ऐसी वीडियो पाने के लिए पास में लगी बेल आइकन को दबा लीजिए जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप तक तुरंत मिल सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को मेरी तरफ से राम राम।